पार्ट 1 में हम देख चुके हैं डोंगचन और गोमिरन ये देख हैरान थे कि वो 2019 में आ गए। आगे हम देखेंगे। I suggest आप पार्ट 2 से पहले पार्ट 1 भी देख लीजिए, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक और शेयर करना और हाँ, कमेंट कर ज़रूर बताना। और ऐसी ही नई नई लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। पार्ट 2 में हम देखते हैं गोमिरन के बॉयफ्रेंड ब्योंगशिम को, जो अब कॉलेज का टीचर है। गोमिरन के मॉम डैड उसे ढूंढते हुए कॉलेज में आ जाते हैं। नामते सीटी बजाता है जिसे गोमिरन सुन लेती है और दोनों एक दूसरे को ढूंढते ढूंढते आमने सामने आ जाते हैं। गोमिरन को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, पर वो नामते को पहचान लेती है और दोनों रोते रोते गले लग जाते हैं। तो वो कहती है, मेरा नामते कितना बड़ा हो गया। वो उसे ठीक वैसे ही कंधे पर उठा लेता है जैसे वो उसे बचपन में उठाती थी। इधर डोंगचन का भी अपनी फैमिली की ऐसी हालत देख मुंह खुला रह जाता है, तो ह्योंगी उसका मुंह बंद करता है और तभी उसकी फैमिली ह्योंगी को पीटना स्टार्ट कर देती है। तो डोंगचन उन्हें रोकता है। उसे गोमिरन की चिंता हो रही थी और वो उसे ढूंढने को कहता है, पर जब उसे प्रोफेसर की डेथ का पता चलता है तो वो बहुत हैरान हो जाता है। उसका फोन काम नहीं करता तो वो ह्योंगी का फोन ले लेता है, पर ये देख हैरान था कि फोन में एक भी बटन नहीं था। ह्योंगी गोमिरन को कॉल करने की कोशिश करता है, फिर वो उसके घर भी आते हैं पर वो वहाँ भी नहीं मिलती। इधर गोमिरन को उसकी फैमिली एक नए आलीशान घर में ले आती है, तो वो पूछती है, आपकी लॉटरी वॉटरी लग गई थी क्या? मॉम डैड कहते हैं, ऐसा ही कुछ समझ लो, तुम्हारी एक्सपेरिमेंट की जो सैलरी थी वो हमने इन्वेस्ट करके काफी पैसे कमा लिए। फिर वो उसे उसका रूम दिखाते हैं। ये सब देख वो रोती हुई कहती है, thank you mom dad और नामते। मॉम कहती हैं, thank you तो हमें तुम्हारा करना चाहिए कि तुम अभी भी जिंदा हो। इधर डोंगचन की फैमिली उसे अपने ढाबे पर लाती है। पोस्टर पर अपनी फोटो लगा देख वो पूछता है, ये क्या है? वो उसे पकड़कर अंदर ले आते हैं, जहां वो डोंगशिक की वाइफ और बेटी से मिलता है। उनका घर बहुत छोटा था। अपने मिसिंग पोस्टर देख डोंगचन इमोशनल हो जाता है और डैड के बारे में पूछता है, तो सब रोते हुए बताते हैं कि उनकी डेथ हो गई। ब्योंगशिम की गोमिरन की फ्रेंड सियोन से शादी हो गई थी, पर इन दोनों में हमेशा झगड़ा होता रहता था क्योंकि ब्योंगशिम अभी भी अपने फर्स्ट लव गोमिरन को नहीं भूला था। मैनेजर सोच रहे होते हैं कि वो डोंगचन का मुंह कैसे बंद करेंगे, पर ह्योंगी को डर लग रहा था कि अगर गोमिरन बाहर आ गई तो उसका क्या होगा, क्योंकि वो पागलों में से नंबर 1 की पागल है। मैनेजर कहते हैं, आखिर उन दोनों को जगाया किस भोंदू ने है। इधर डोंगचन की फैमिली भी हैरान थी कि डोंगचन अभी भी इतना जवान है और वो अपने अपने आइडियाज लगाते हैं, कहीं वो ह्यूमन क्लोन तो नहीं, पर मॉम उन्हें चुप करा देती है। डोंगचन अपने डैड की फोटो देख सैड था, पर उसे उसको देख लगता है कि वो डैड हैं, पर वो तो डोंगशिक था। गोमिरन नामते की डायरी पढ़ रो रही थी क्योंकि इन 20 सालों में उन सब ने उसे बहुत मिस किया था। मॉम डैड उसे हॉस्पिटल जाने को कहते हैं, पर वो कहती है मैं अब ठीक हूँ और मुझे अभी कॉलेज से ग्रेजुएट होकर जॉब भी तो ढूंढनी है, पर उससे पहले एक काम बाकी है। डोंगचन लैब में आता है तो वहाँ उसे कीबियम मिलता है, जो उसके पूछने पर बताता है कि उस टाइम प्रोफेसर का एक्सीडेंट हो गया था और अब वो जिंदा है। वो 20 साल से कोमा में थे, पर तुम्हें जगाने के बाद एमनेसिया की वजह से वो फिर कोमा में चले गए। उनके जिंदा रहने वाली बात हमने इसलिए सीक्रेट रखी क्योंकि कोई उन्हें जान से मारना चाहता है। डोंगचन के जिंदा होने की खबर मिलते ही नाहयंग उससे मिलने आती है, पर वो उसे पहचान नहीं पा रहा था। वो उससे इतना लेट आने के लिए माफी मांगता है तो वो कहती है मैंने तुम्हें ये एक्सपेरिमेंट करने से मना किया था ना, देखा क्या हो गया, और रोते हुए चली जाती है। कीबियम इस वजह से परेशान था क्योंकि एक्सपेरिमेंट वाले डॉल्फिन की डेथ हो गई थी। डोंगचन और गोमिरेन का भी बॉडी टेम्परेचर 31.5 डिग्री सेल्सियस है, यानी उन्हें सिर्फ अब प्रोफेसर ही बचा सकते हैं। इधर डोंगचन को बहुत गर्मी फील हो रही थी, तभी ब्रॉडकास्ट कंपनी में गोमिरन की एंट्री होती है। उसे इतने गुस्से में देख ह्योंगी की हालत खराब हो रही थी क्योंकि उसे उसके सारे डेंजरस रूप दिखाई दे रहे थे, पर वो उसे बिना पहचाने उसके पास से गुजर जाती है। एक कैमरामैन डोंगचन को देख उसकी फोटो क्लिक करने लगता है। गोमिरन को अपनी तरफ आता देख डोंगचन कहता है, गोमिरन मैंने तुम्हें कितना ढूंढा, पर वो उसकी एक जोरदार तमाचा मारती है जिसे देख सब हैरान थे। वो रोते हुए कहती है, मेरे 20 साल मुझे वापस करो। सब उन्हें देख रहे थे तो वो उसे अकेले में ले जाता है। ह्योंगी सबसे कहता है, यहाँ सिर्फ रिहर्सल हो रहा था, तो चलो सब अपने अपने काम में लग जाओ। गोमिरन रो रही थी तो डोंगचन उसे कहता है, मैं भी तो अपने 20 साल गवा चुका हूँ, I am sorry, पर मैं भी तो विक्टिम हूँ। गोमिरन कहती है, अब मैं 20 साल स्किप कर कैसे जीऊंगी, ये तो सपना भी नहीं है। मैं अपने भाई को बड़ा होते भी नहीं देख पाई, ना शादी कर पाई, ना जॉब मिली, क्योंकि मैं 20 सालों से सो रही थी। डोंगचन कहता है, मैं समझ सकता हूँ, मैं भी तो 52 साल का हो गया, मेरा भी यही हाल है, पर शुक्र है हम जिंदा हैं, एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहा, हम दुनिया के पहले फ्रोजन ह्यूमन हैं, तो चलो हम दोनों साथ में प्रॉब्लम का सामना करेंगे। वो रोते हुए कहती है, पर तुम मेरा हाथ क्यों पकड़ रहे हो, और गुस्सा हो चली जाती है। इधर न्यूज आती है कि 20 साल बाद जो डोंगचन गायब हो गया था वो अब अचानक से नजर आ गया है। मैनेजर की हालत खराब हो रही थी, तभी ह्योंगी आकर बताता है कि एक और फ्रोजन ह्यूमन बाहर आ गया, गो मिरेन। मैनेजर कहते हैं, ये एक के साथ दूसरा फ्री क्यों है? मैं पक्का पागल होने वाला हूँ। ह्योंगी कहता है ऐसा करते हैं, हम दोनों हाथ पकड़कर भाग जाते हैं। गोमिरन कॉलेज में एडमिशन लेने आती है। उसे देख ब्योंगशिम बहुत हैरान था, इसलिए वो उसका पीछा करने लगता है, पर वो उसे बिना पहचाने उसके पास से गुजर जाती है। इनफैक्ट ब्योंगशिम ने प्लास्टिक सर्जरी करवाई थी। डोंगचन वही जॉब करने को कहता है तो मैनेजर और ह्योंगी उसे ना रखने के लिए बहाने मारते हैं कि तुम्हारा दिमाग अभी ठीक नहीं है। तो वो कहता है मैं अब भी तुमसे ज्यादा जवान हूँ, मैंने ये एक्सपेरिमेंट शुरू किया है तो मैं ही इसे खत्म करूंगा। पर मैनेजर और ह्योंगी को इस बात से डर लग रहा था कि सबको सच पता चल जाएगा कि उन्होंने इसे कवर अप करने की कोशिश की थी। डोंगचन कहता है ठीक है, तुम मुझे नहीं रख रहे तो मैं किसी और ब्रॉडकास्ट कंपनी के पास चला जाऊंगा। वो उसे पकड़कर कहते हैं रुको रुको, इसकी क्या जरूरत है। प्रोफेसर को फ्लैशबैक्स आते हैं, इसलिए वो होश में आ जाते हैं। इधर उसके घर में सिर्फ एक वॉशरूम था, इसलिए उसकी भतीजी कहती है मेरी भी तो कोई प्राइवेसी है, हमें बड़े घर में शिफ्ट होना चाहिए। वैसे अंकल आप इतने जवान क्यों हैं, कहीं आप वैम्पायर तो नहीं? मैंने यूट्यूब पर एक ऐसा ही वैम्पायर शो देखा था। डोंगचन कहता है यूट्यूब ये क्या है? भतीजी कहती है आजकल कोई भी टीवी नहीं देखता, तो आप भी ये भोंदू वाला ब्रॉडकास्ट छोड़कर अपना यूट्यूब चैनल खोल। तभी वहाँ टल्ली डोंगू आती है और भाई भाई करती हुई डोंगचन के गले लग जाती है, तो वो अपने आप को छुड़वाता है। इनफैक्ट डोंगजू को ड्रिंक करने की लत लग गई थी। कुछ गर्ल्स को फोटो खींचता देख गोमिरैन को भी अपनी फ्रेंड्स की याद आ जाती है। जब उसे पता चलता है कि उसके फेवरेट सिंगर की 16 साल पहले डेथ हो गई तो वो जोर से ओपा चिल्लाती है। डोंगचन को वो वापस जॉब पर रख लेते हैं, पर वो सबके सामने ह्योंगी को डांट देता है, जिसे देख एम्प्लॉयज हैरान थे। नाहयंग डोंगचन को मिलने के लिए कहती है तो वो हाँ कर देता है और दोनों स्माइल करते हैं। इधर ब्योंगशिम गोमिरैन का पीछा कर रहा था तो वो उससे पूछती है तुम्हें कुछ कहना है, पर उसके मुंह से तो एक शब्द भी नहीं निकल रहा था, तो वो चली जाती है। अपनी फ्रेंड्स का ईमेल देख वो रोते हुए कहती है मैंने भी तुम्हें मिस किया और रिप्लाई करती है। उसके मॉम डैड उसे जॉब की इतनी चिंता करने से मना करते हैं क्योंकि अब वो रिच हैं। तो वो कहती है भले ही आप सबके लिए 20 साल हो गए हों, पर मेरे लिए तो ये एक दिन था। मेरा माइंडसेट कैसे बदल सकता है, क्योंकि मुझे जॉब करके बहुत सारे पैसे कमाने हैं। क्लास में गोमिरैन को देख ब्योंगशिम की हालत खराब हो जाती है और वो डर के मारे गिर जाता है। ये सब देख स्टूडेंट्स हैरान थे। डोंगचन को देख पीडी उसे ऑफेंड करने लगता है। तभी होंगी उसे रोकता है और डोंगचन से कहता है सॉरी सीनियर। ये सुन सब हैरान थे। डोंगचन कहता है तूने अपने जूनियर को ये सब सिखाया है, तुझसे कुछ भी काम सही से नहीं आता, सबके सब तेरे जैसे निठल्ले हैं। फिर ह्योंगी अपना गुस्सा सब पे निकालता है। तभी डोंगचन सबको नेक्स्ट शो के बारे में आइडिया बताता है, पर वो सबके सब शो इन 20 सालों में ऑलरेडी हो चुके थे। ब्योंगशिम डरता डरता पढ़ा रहा था। एक लड़का जीहुन गोमिरन को देख स्माइल करता है। ह्योंगी अकेले में डोंगचन को कहता है अगर मैं तुमसे गलती से इनफॉर्मली बात कर जाऊं तो उसके लिए पहले ही सॉरी। डोंगचन कहता है ठीक है, मैं भी तुझसे अकेले में ही इनफॉर्मली बात करूंगा। ह्योंगी कहता है अब क्यों कह रहे हो जबकि पहले से ही सब करते आ रहे हो। तभी उसे गोमिरन का फोन आता है तो वो कहता है, कौन? गोमिरन? हाय मर गया। गोमिरन कहती है, जो भी उस एक्सपेरिमेंट में इन्वॉल्व था सबके सब मेरी मीटिंग में पहुंचेंगे। नेक्स्ट सीन में हम किसी की जुल्फे लहराते देखते हैं और वो थे प्रोफेसर कीबियम। उन्हें सब याद दिलाने की कोशिश करता है पर उन्हें तो कुछ भी याद नहीं आता। तो कीबियम उन्हें कैप्सूल के पास लाता है ताकि उन्हें कुछ याद आ सके, पर कैप्सूल को देख प्रोफेसर कुछ सोचने लगते हैं। डोंगचन पिछले 20 सालों के जो भी शो हुए थे उनकी डिटेल्स देख रहा था, पर उसने एसी बहुत कम टेम्परेचर पर रखा था, इसलिए ह्योंगी को ठंड लग रही थी। एम्प्लॉयज इस बारे में बातें कर रहे थे कि ह्योंगी के डोंगचन के सामने इतनी फटती क्यों है, क्या वो डोंगचन वही 20 साल पहले वाला गायब होने वाला डायरेक्टर है? इतनी ऊंची बिल्डिंग देख इन दोनों की गर्दन अकड़ जाती है। जब गोमिरन बेबी सीट में पपी को देखती है तो डर जाती है और हर जगह डॉग्स को देख कहती है, बच्चों की जगह कुत्तों ने ले ली। गोमिरन को आते देख ये दोनों डर के मारे खड़े हो जाते हैं तो डोंगचन भी खड़ा हो जाता है। गोमिरन कहती है, मुझे मेरे 20 सालों का कंपनसेशन चाहिए। 1999 में एक दिन में फ्रीज होने के 5 मिलियन वॉन थे और कैलकुलेशन करते हुए कहती है, एक साल के हुए 1752 बिलियन वॉन मल्टीप्लाई 20। कैलकुलेटर काम नहीं करता तो डोंगचन कहता है, दिखाओ मैं करता हूँ। उनसे पहले ही ये दोनों कैलकुलेट करते हैं और 35 बिलियन 40 मिलियन देख हैरान थे। गोमिरन कहती है, 35 बिलियन 40 मिलियन हुए, पर 20 सालों में महंगाई भी तो डबल हो गई ना, 70 बिलियन बॉन। वो दोनों कहते हैं, 70 बिलियन? थोड़ा सोचो जरा, दूसरे तरीके से सोचो, तुम 20 साल के बाद भी जवान हो और जिंदा भी, ये तो अच्छी बात है। गोमिरन कहती है, क्यों ना तुम दोनों को भी 20 साल के लिए फ्रीज कर दिया जाए। उन दोनों को बहुत गर्मी लगती है इसलिए वो आइस वाटर पीते हैं। नेक्स्ट सीन में गोमिरन ब्योंगशिम को कहती है, मैं गोमिरन की बेटी हूँ, मेरी मॉम की कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई, पर वो सिर्फ एक ही इंसान से प्यार करती थी, ब्योंगशिम। पर फिर पता चलता है कि ये तो ब्योंगशिम की इमेजिनेशन थी। नामते ने खुद अपने हाथों से अपनी नूना के लिए ब्रेड बनाया था तो वो खुश होती है। उसके हाथ ठंडे रहते हैं इसलिए वो उसे हॉट पैड देता है। इन दोनों में थोड़ी ऑकवर्ड सिचुएशन थी इसलिए डोंगचन नाह्यंग को कहता है, तुम इन 20 सालों में बहुत बदल गई हो। वो उसे देखने लगती है। इधर गोमिरन को देख उसकी फ्रेंड्स हैरान थी। गोमिरन उन दोनों को पहचान लेती है और वो सब खुशी के मारे नाच पड़ती हैं। वो दोनों उसे देख कहती हैं, तुम तो बिल्कुल 20 साल पहले जैसी लग रही हो, क्या यूएस में तुमने कोई प्लास्टिक सर्जरी करवाई थी? पर प्लास्टिक सर्जरी में तो कोरिया नंबर 1 पर है। फिर भी ऐसा नहीं हो सकता, कहीं वो वैम्पायर या फ्रोजन ह्यूमन तो नहीं? नो नो वे।
ढाबे पर मॉम सर्विंग कर रही थी और डोंगजू को लिपस्टिक लगाते देख कहती हैं, ये लिपस्टिक लगा रही है या खा रही है? डोंगशिक पियानो बजा रहा था इसलिए बेहोश हो जाता है, तो उसकी बेटी उसे खड़ा कर उसके कपड़े झाड़ती है। डोंगचन के बारे में न्यूज़ वायरल हो जाती है कि डायरेक्टर इन 20 सालों से कहाँ छुपा था, उसका कोई जुड़वा भी नहीं है, क्या उसे एलियंस ने उठा लिया था या वो किसी ह्यूमन एक्सपेरिमेंट का हिस्सा था। पर डोंगचन को प्रोफेसर की चिंता हो रही थी। ये न्यूज़ देख गोमिरन के फ्रेंड्स को भी गोमिरन पर शक होता है कि वो उनसे कुछ छुपा रही है। ये न्यूज़ देख मॉम को गुस्सा आता है, पर बच्ची कहती है, जरा सोचो जरा, अंकल का सेलिब्रिटी बनना हमारे लिए फायदे की बात है। कीबियोम से डोंगचन को पता चलता है कि फ्रोजन ह्यूमन का क्रिटिकल टेम्परेचर 33 डिग्री सेल्सियस है। युन जो डिटेक्टिव था उसे बताता है कि ये आदमी ही प्रोफेसर के असिस्टेंट के मर्डर के टाइम पर वहीं था, और तो और प्रोफेसर के कार ब्लास्ट का भी यही प्राइम सस्पेक्ट है। इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट देख डोंगचन को कुछ ऐसा पता चलता है तो वह हैरान हो जाता है। और हमें पता चलता है कि वो आदमी काम करता है ली ह्यूंग के लिए। हम देखते हैं कि ये तो सेम सीक्रेट कैप्सूल वाले जैसा है। इनफैक्ट ये दोनों हमशक्ल भाई हैं। और वो कहता है, पता करो प्रोफेसर जिंदा है या नहीं, अगर है तो उससे जल्दी छुटकारा पाना होगा। और उस डायरेक्टर डोंगचन के बारे में भी। अपना खराब फोन देख गोमिरन कहती है, मैं कब तक आदिवासियों की तरह जीने वाली हूँ, मुझे जल्दी नया फोन लेना होगा। तभी डोंगचन उसे कॉल कर पूछता है, I am sorry, अपना टेम्परेचर ज़्यादा मत बढ़ने देना, अगर तुम्हें फीवर हो या वियर्ड फील करो तो एकदम मुझे कॉल करना। ब्योंगशिम अब भी गोमिरन पर नजर रखे था, पर बॉल लगते ही बेहोश हो जाता है। गोमिरन को जॉब नहीं मिली थी क्योंकि उनका कहना था, तुम 44 की एज में अपना करियर स्टार्ट करने की सोच रही हो, तुमने अब तक किया क्या है? गोमिरन गुस्से से कहती है, मैं कैप्सूल में फ्रीज थी। उसे अजीब हरकतें करता देख जीहुन कहता है, वो कितनी क्यूट है। डोंगचन गुस्से से ह्योंगी को कहता है, तुमने इन्वेस्टिगेशन के टाइम सच क्यों नहीं बताया था और मुझे ढूंढने की कोशिश क्यों नहीं की थी? वो रिकॉर्डिंग कहाँ है? तुम्हारा वो फ्रेंड कहाँ है? मुझे सारा सच बताओ। ह्योंगी कहता है, सॉरी सीनियर, मुझे ये सब कवर अप करने को कहा गया था, मैं पावरलेस था। डोंगचन कहता है, तुम भूल गए हमने कितना टाइम साथ में काम किया था, मेरे गायब होने पर तुम सब ने इस बात को दबा दिया, तुम तो इंसान कहलाने के भी लायक नहीं। ये सुन नाह्यंग भी डर जाती है। तभी वहाँ गोमिरन आती है और उसे कहती है, मुझे यहाँ एक जॉब चाहिए। और इसी के साथ पार्ट 2 का एंड हो जाता है।